मुसलमानों के नाम पर फरेब, धोखाधड़ी और जालसाजी की जा रही है। कुछ लोग मुसलमानों के नाम का इस्तेमाल कर रहे हैं, जबकि उनकी कोई हैसियत नहीं है। दुनिया को और हुकूमत को धोखा देने के लिए कि हम मुसलमानों के रिप्रेजेंटेटिव हैं, उल्टे सीधे बयानात देते हैं। हम लोग जो चूंकि सूफीवादी परंपरा के लोग हैं, जो देश की एकता में और भाईचारे में भरोसा करते हैं।
देश में सूफियों की सबसे बड़ी संस्थाओं में शामिल सूफी खानका एसोसिएशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि आखिर वो All India Muslim Personal Law Board की बैठक के बाद उसका विरोध कर रहे हैं, उसके खिलाफ आवाज उठा रहे हैं और ऐसा क्यों। राष्ट्रीय अध्यक्ष जी, आपका बहुत बहुत यहाँ पर स्वागत है श्रेष्ठ यूपी में। जिस तरह से आपने आवाज उठाई है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के वजूद पर ही जो है आपने सवाल खड़ा कर दिया है और गुजारा भत्ता जो महिलाओं को, यानी कि मुस्लिम महिलाओं को तीन तलाक के बाद देने की बात सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला किया है, उस पर भी आपने जो है कुछ कहा, क्या है?
देखिए, ऐसा है कि पिछले 50-60 सालों से मुसलमानों के नाम पर फरेब, धोखाधड़ी और जालसाजी की जा रही है। मुसलमानों के नाम पर कुछ लोग अपनी सियासी दुकान चला रहे हैं। अपने सियासी वजूद को संवारने के लिए, सजाने के लिए कुछ लोग मुसलमानों के नाम का इस्तेमाल कर रहे हैं, जबकि उनकी कोई हैसियत नहीं है। उन्हीं में से ये मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड आता है। ये एकमात्र एनजीओ है। इसमें कट्टरपंथी समूहों के, वहाबियों के, देवबंदियों के, सलाफियों के कुछ मुल्ला मौलवी भरे हुए हैं और जिनको जिनको आम मुसलमान जो है, आम अहले सुन्नत वल जमात का मुसलमान, जिनके पीछे न नमाजें पढ़ता है, न इनकी इमामत कबूल करता है, ना तो इनकी क़यादत कबूल करता है, ऐसे लोग सिर्फ और सिर्फ दुनिया को और हुकूमत को धोखा देने के लिए कि हम मुसलमानों के रिप्रेजेंटेटिव हैं, उल्टे सीधे बयानात देते हैं, जिससे मुसलमानों की दूसरे संप्रदाय के बीच में छवि खराब होती है और दूसरे संप्रदाय के साथ तनाव उत्पन्न होता है। तो हम लोग जो चूंकि सूफीवादी परंपरा के लोग हैं, जो देश की एकता में और भाईचारे में भरोसा करते हैं, ऐसे तत्वों का, ऐसी संस्थाओं का विरोध करते हैं। इसी क्रम में हम लोगों के द्वारा मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने जो 14 जुलाई को जो अपने प्रस्ताव पारित किए हैं, इनके वजूद के साथ इनके सारे प्रस्तावों को सिरे से खारिज करने का काम किया है।
एक चीज और कि जिस तरह से इन्होंने कहा है कि मुस्लिम महिलाओं को जो है गुजारा भत्ता नहीं मिलना चाहिए इस्लाम के शरिया के मुताबिक, आपको क्या लगता है?
देखिए, सुबह से लेके शाम तक, सुबह सो के उठने से लेके रात में आ, सोने तक एक हजार ऐसे काम किए जाते हैं जिनका शरीयत से दूर दूर तक कोई संबंध नहीं है, कोई वास्ता नहीं, कोई सरोकार नहीं। शादियां होती हैं, उसमें मंगनियां होती हैं, बारातें ले जाई जाती हैं, हजार हजार आदमी बाराती बन करके जाते हैं। उसके बाद वहां पर नेग लिए जाते हैं, बारातियों के नाम पे नेग लिए जाते हैं, तो कभी सास के नाम पे, तो कहीं ससुर के नाम पे, कहीं नंद के नाम पे, कहीं देवर के नाम पे। इनकी सबकी कौन सी इस्लाम इजाजत देता है?
मात्र जब एक स्त्री को तीन तलाक दे करके खाने में नमक तेज हो गया तो तलाक दे दी गई, किसी कपड़े नहीं धोए तो तलाक दे दी गई। अब उस स्त्री को सिक्योर करने के लिए भारत के न्यायालयों ने, भारत के उच्चतम न्यायालय ने कोई प्रावधान किया है तो इन लोगों के पेट में दर्द हो गया है। दरअसल ये वो लोग हैं जो महिलाओं को अपने पैर की जूतियां समझते हैं, ये महिलाओं को मध्यकाल की स्थितियों में ले जाना चाहते हैं, ये महिला विरोधी हैं और बहुत ये देश के और समाज के और ख़ास तौर से मुस्लिम समुदाय के भी बहुत बड़े विरोधी हैं, क्योंकि इनकी मानसिकता वही है जो तालिबान की है, जो पाकिस्तान की है, और ये किसी भी तरीके से अपना तसल्लुत अख्तियार करना चाहते हैं। इसलिए ज़रूरी है कि इनका विरोध किया जाए। सूफी खानका एसोसिएशन ऐसे महिला विरोधी तत्वों की ऐसी विचारधारा को सिरे से खारिज करते हुए इन्हें इनका कंडम करता है।
और किस तरह से आप मुखालिफत करेंगे? क्या कुछ कानूनी चीज या कुछ ऐसा कुछ करेंगे? कैसे करेंगे, कैसे विरोध करेंगे? कोई जागरूकता बेदारी कार्यक्रम चलाएंगे, क्या करेंगे?
देखिए, हम लोग तो मुसलसल पिछले कई सालों से समाज में बेदारी की मुहिम चला रहे हैं। समाज को अपने सोशल मीडिया मंचों के माध्यम से और हमारे पदाधि पूरे भारत के 25 राज्यों में हमारा संगठन है। हम लोग अपने सीमित संसाधनों के द्वारा जन सामान्य के बीच में, ख़ासतौर से मुसलमानों के बीच में जाकर के सूफीवादी परंपराओं का प्रचार कर रहे हैं। सूफीवादी परंपरा का प्रचार ही कट्टरपंथ का अपने आप में खात्मा कर देने का काम करता है।
इस तरह से आपने देखा कि साफ तौर से यहाँ पर जो सूफी खानकाह एसोसिएशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनका कहना है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड एक एनजीओ मात्र है और उसकी कोई हैसियत नहीं है। उन्होंने सवाल उठाया है कि जिस तरह से ये स्त्रियों को लेकर यानी कि महिलाओं को लेकर तीन तलाक के बाद गुजारा भत्ता देने की बात को उन्होंने निंदा प्रस्ताव जारी किया है, उसको जो है उसका विरोध किया है, उसका यानी कि All India Muslim Personal Law Board के प्रस्ताव का सूफी खान का पूरी तरह से विरोध करती है। कानपुर से संदीप सविता, श्रेष्ठ यूपी।
यूपी की हर खबर देखने और उनसे अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल श्रेष्ठ यूपी को सब्सक्राइब और लाइक करें। साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे हमारे हर वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे।